नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल जॉब पोर्टल पर। जैसा कि आप वीडियो के थंबनेल में देख चुके हो, आज की इस वीडियो के अंदर हम जितने भी हमारे एक्स सर्विसमैन हैं उनसे रिलेटेड यहाँ पर पुलिस के अंदर जो जॉब निकलती है उसकी जानकारी अलग अलग राज्य के अंदर जो जॉब वैकेंसी निकली है उसके बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं। तो अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं, एक्स सर्विसमैन डिपेंडेंट हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि लेटेस्ट वैकेंसी अपडेट से हम आपको तुरंत अवगत करा सकें। तो चलिए इस वीडियो के अंदर हम अलग अलग विभाग के अंदर पुलिस या फिर S I के जो POST निकली हुई हैं उनकी यहाँ पर जानकारी देंगे। अगर आप चाहते हैं, इच्छुक हैं पुलिस के अंदर जॉब करना, तो इस वीडियो को अंत तक देखें और वीडियो से संबंधित सुझाव देना न भूलें। चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए हम आपकी जो वीडियो है वो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें यहाँ पर हरियाणा राज्य की, तो सबसे पहली POST हम हरियाणा राज्य की यहाँ पर लेके आए हैं। हरियाणा राज्य में एचएसएससी के थ्रू यहाँ पर एक बार फिर से अर्जेंट वैकेंसी निकाली है सात हज़ार पदों पर, और काफ़ी अर्जेंट है। अगर आप एचएससी मतलब हरियाणा से हैं और एचएसएससी से यहाँ पर जो POST निकली है उसके लिए आवेदन करना चाहते हैं CONSTABE या फिर सब इंस्पेक्टर के सात हज़ार पदों पर, तो आपकी यहाँ पर LAST DATE 21 अक्टूबर है। इससे पहले आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर लें। रजिस्ट्रेशन यहाँ पर शुरू हो गया है। आप यहाँ पर देख पा रहे हो हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग यानी एचएसएससी ने पुलिस विभाग में सात हज़ार एक सौ दस पदों पर भर्ती के लिए आवेदन आमंत्रित कर लिए हैं। इसमें आपको पता होगा एचएसएससी ने उम्मीदवारों को एक और मौका देने का फैसला यहाँ पर किया है। वैकेंसी को फिर से ओपन कर दिया है। जो उम्मीदवार पहले फॉर्म नहीं भर पाए थे वे पुलिस CONSTABE या फिर S I के पद पर अप्लाई कर सकते हैं। आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है 16 अक्टूबर से और 21 अक्टूबर 2018 तक ये चलेगी। गौरतलब है कि पहले आवेदन करने के लिए LAST DATE 2 जुलाई 2018 निर्धारित की गई थी, लेकिन जिन उम्मीदवारों ने इन पदों के लिए आवेदन नहीं किया था उनके लिए हरियाणा सरकार ने एक बार फिर से आवेदन मांगे हैं। इस वैकेंसी के द्वारा पुलिस विभाग के विभिन्न यूनिट के रिक्त सात हज़ार एक सौ दस पदों पर सीधी भर्ती करने का निर्णय लिया गया है। तो चलिए बात करते हैं पद का नाम क्या है और कितनी यहाँ पर रिक्तियाँ हैं, क्या विवरण है टोटल। पद का नाम यहाँ पर CONSTABE सब इंस्पेक्टर S I है और रिक्त पदों की संख्या हरियाणा एसएससी ने कुल सात हज़ार एक सौ दस रिक्त पदों के लिए यहाँ पर आवेदन मांगे हैं। यहाँ पर अगर हम विवरण दें CONSTABE के पदों के विवरण, तो यहाँ पर पुरुष उम्मीदवारों के लिए पाँच हज़ार सीटें हैं, जहाँ पर यहाँ पर आप देख पा रहे हो जनरल वार्ड के लिए तेईस सौ सीटें हैं, एससी के लिए नौ सौ, बी सी ए नौ सात सौ, बी सी बी चार सौ, ई सी एम जनरल साढ़े तीन सौ, E C M S C hundred, E C M B C A hundred और E C M B C B डेढ़ सौ पदों पर यहाँ पर आवेदन मांगे गए हैं। यहाँ पर इसके साथ साथ हरियाणा राज्य भारतीय रिजर्व बटालियन में पुरुष सिपाही के लिए पाँच सौ रिक्त पदों पर भर्तियाँ होंगी। महिला CONSTABE के लिए भी यहाँ पर भर्ती ग्यारह सौ सैंतालीस सीट अवेलेबल है। आप यहाँ पर देख पा रहे हो हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन के द्वारा ये अर्जेंट नोटिस दिया गया है, पब्लिक नोटिस कि हमने जो पहले पूर्व में जो वैकेंसी निकाली थी उसकी डेट यहाँ पर एक्सटेंड कर दी है और अब आप यहाँ पर 21 अक्टूबर तक फिर से आवेदन कर सकते हैं। ये उन्होंने अपना नोटिस पहले भेजा है और यहाँ पर इसके साथ साथ कांस्टेबल के पदों का विवरण भी दिया है कि कितने पदों पर यहाँ पर हम भर्ती करने वाले हैं। इसके बाद अगर हम बात करें शारीरिक योग्यता की तो आम जो जनरल पर्सन होता है उसके लिए यहाँ पर कांस्टेबल के पद की जनरल हाइट यहाँ पर 170 सेंटीमीटर होती है, चेस्ट जो नॉर्मल होगी 83 सेंटीमीटर और फुला हुआ सीना का जो साइज होगा वो 87 सेंटीमीटर यहाँ पे मांगा गया है। अगर आप एक सर्विसमैन हैं तो रिजर्व कैटेगरी के लिए हाइट यहाँ पर 168 सेंटीमीटर है, चेस्ट यहाँ पर 81 सेंटीमीटर नॉर्मल है और एक्सपेंडेड यहाँ पर 85 सेंटीमीटर मांगी गई है। इसके साथ साथ आगे हम बात करें शैक्षणिक योग्यता की तो कांस्टेबल के पद के लिए जो उम्मीदवार है वो मान्यता प्राप्त संस्थान या शिक्षा बोर्ड से दसवीं बारहवीं या फिर उसके समक्ष परीक्षा उत्तीर्ण होनी चाहिए और हिंदी संस्कृत या संस्कृत का उनको ज्ञान होना चाहिए। और उसके बाद अगर हम बात करें S I के लिए तो शैक्षणिक योग्यता उम्मीदवार का मान्यता प्राप्त संस्थान या यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट होना अनिवार्य है और जो हमारी मेन भाषा हिंदी या फिर संस्कृत विषयों का ज्ञान यहाँ पर होना चाहिए। शारीरिक योग्यता हमने आपको बता दी कितना उसका सीने का साइज होना चाहिए। उसके बाद सब इंस्पेक्टर के अगर POST का विवरण हम दें तो S I उम्मीदवार चार से चार सौ सीटें यहाँ पर निर्धारित की गई हैं। महिलाओं के लिए भी यहाँ पर 63 सीट यहाँ पर निर्धारित की गई है। और आयु सीमा नॉर्मल जो वर्ग होता है उसके लिए यहाँ पर 18 वर्ष अधिकतम 21 वर्ष है और सब इंस्पेक्टर के लिए मिनिमम यहाँ से 21 और मैक्सिमम 27 साल के बीच यहाँ पर आने चाहिए। उसके बाद रिजर्व कैटेगरी के लिए जो छूट मान्य है वो ही अप्लाई होगी, मतलब एक सर्विसमैन के लिए जो सेंट्रल सिविल सर्विस रूल के नॉर्म्स के अकॉर्डिंग जो छूट है वही आपको प्रोवाइड की जाएगी। वेतनमान की बात करें तो CONSTABE के पद के लिए यहाँ पर जो चयनित उम्मीदवार होगा उनको यहाँ पर इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनहत्तर हज़ार सौ रुपये की SALARY मिलेगी और S I के पद के लिए पैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये प्रति माह निर्धारित यहाँ पर किया गया है। आगे बात करें कि चयन प्रक्रिया प्रक्रिया किस तरह है तो उम्मीदवार चयन लिखित परीक्षा परीक्षा यहाँ पर होने वाली है। उसके बाद यहाँ पर फिजिकल टेस्ट पीएसटी के आधार पर किया जाएगा। उसके बाद यहाँ पर अप्लाई कैसे करें आप, तो एप्लीकेशन अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो आप ऑफिशियल वेबसाइट H S S C dot government dot in के ऊपर लॉगिन कर वहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। ध्यान रखें कि यहाँ पर LAST DATE 21 अक्टूबर ही है, तो जल्द से जल्द आप इसको अप्लाई कर दें। तो आगे दूसरी वैकेंसी की तरफ हम आपको लेके चलते हैं। दूसरा आप यहाँ पर देख पा रहे हो दिल्ली पुलिस में बारहवीं पास के लिए CONSTABE पदों पर भर्ती यहाँ पर निकली है और आवेदन की प्रक्रिया क्या है हम यहाँ पर आपको बताने वाले हैं। दिल्ली पुलिस ने एक आधिकारिक विज्ञप्ति जारी कर यहाँ पर युवाओं से आवेदन मांगे हैं। पुलिस CONSTABE के पदों पर यहाँ पर भर्ती के लिए डाक के जरिए आवेदन पत्र भेजने की तारीख तय की गई है और LAST DATE है वो 30 अक्टूबर यहाँ पर तय की गई है। मतलब अगर आप यहाँ पर इच्छुक हैं तो 30 अक्टूबर से पहले पहले आपको आवेदन करना होगा। तो इसके लिए मेन जो आवश्यक योग्यताएं हैं वो इस प्रकार हैं। नॉर्मल जो आ, होता है वो 18 से 21 वर्ष पुरुषों के लिए और महिलाओं के लिए 18 से 25 वर्ष जनरल के लिए होता है। लेकिन जितने भी हमारे रिजर्व कैटेगरी के हैं जैसे एक्स सर्विसमैन या फिर S C S T O B C, उनके लिए जो आयु सीमा निर्धारित है वही होगी। और यहाँ पर जो न्यूनतम शिक्षा की बात करें तो बारहवीं पास कक्षा उत्तीर्ण होनी चाहिए। उसके बाद यहाँ पर दृष्टि दोष यहाँ पर नहीं होना चाहिए। बिना चश्मे के यहाँ पर उन्होंने सिक्स बाई ट्वेल्व यहाँ पर उनके आवेदक की दृष्टि सीमा होनी चाहिए और कलर ब्लाइंडनेस तो बिल्कुल ही नहीं होना चाहिए। पदों की संख्या बात करें तो कुल वन थर्टी पद यहाँ पर दिल्ली पुलिस में है, एटी सेवन पुरुषों के लिए, फोर्टी थ्री यहाँ पर महिलाओं के लिए और बाकी रिजर्व कैटेगरी के लिए यहाँ पर वन थर्टी पद यहाँ पर अलग से हैं। वेतनमान की बात करें तो बावन सौ से लेकर बीस हज़ार दो सौ के बीच यहाँ पर वेतनमान दिया जाएगा, प्लस दो हज़ार रुपये का ग्रेड पे और नियम अनुसार जो भी सेवन्थ पे कमीशन के अकॉर्डिंग भत्ते हैं वो दिए जाएंगे। अप्लाई कैसे करें तो आप वर्तमान में इसका ऑनलाइन आवेदन जो है, मतलब जो भी ट्रेंड है उसके विपरीत हो रहा है, मतलब यहाँ पर आवेदन ऑनलाइन की वजह बजाय ऑफलाइन आवेदन मांगे गए हैं। तो आप पहले क्या करें, जो पुलिस की आधिकारिक वेबसाइट है ये हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे देंगे, इसके ऊपर जाएं और यहाँ से आप इसका प्रारूप डाउनलोड कर उसे नीले रंग के बॉल पॉइंट पेन से अंग्रेजी में भर लें। जो पूरा प्रारूप आप भर लेंगे उसके बाद आवेदन पत्र के साथ तीन सौ रुपये का डिमांड ड्राफ्ट बनवा कर इसको भेजना है। इस फॉर्म पर पासपोर्ट साइज की फोटोग्राफ लगा दें और इसके अलावा जो अन्य डॉक्यूमेंट हैं उनको भी तीस अक्टूबर से पहले नीचे ये पता दे रखा है, ये भी हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, इसके ऊपर आप भेज दें। तो अगर आप इच्छुक हैं दिल्ली पुलिस में CONSTABE के पद की भर्ती के लिए आवेदन करने के लिए तो तीस अक्टूबर से पहले इसे यहाँ पर भेज दें, क्योंकि आवेदन की प्रक्रिया यहाँ पर ऑफलाइन है। तो ये थी आज की हमारी दूसरी जॉब वैकेंसी। आगे बढ़ लेते हैं तीसरी जॉब वैकेंसी, तीसरे राज्य की जॉब वैकेंसी की जो डिटेल निकली है उसके लिए। और तीसरी जो हमारी पुलिस वैकेंसी अपडेट है वो यूपी के उम्मीदवारों के लिए काफ़ी बड़ी खुशखबरी है। अगर आप यूपी के यहाँ पर उम्मीदवार हैं और अगर आप पुलिस विभाग में नौकरी करना चाहते हैं तो यहाँ पर यूपी सरकार ने बम्पर वैकेंसी आपके लिए निकाली है। पिचानवे हज़ार पदों पर आवेदन मांगे हैं। CONSTABE सहित कई पदों के लिए यहाँ पर भर्ती होने वाली है। आप यहाँ पर देख पा रहे हो, उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ ने लगभग पिचानवे हजार पदों पर भर्ती के लिए घोषणा की है। मुख्यमंत्री योगी ने घोषणा करते हुए कहा है कि राज्य की कानून व्यवस्था सुदृढ़ करने और युवाओं को रोजगार मुहैया करवाने के उद्देश्य से पुलिस डिपार्टमेंट में विभिन्न पदों पर पिचानवे हजार नौकरी दी जाएगी और उम्मीदवारों का चयन लिखित परीक्षा, शारीरिक परीक्षा के आधार पर यहाँ पर किया जाएगा। इसके बाद यहाँ पर अगर हम बात करें इसका आयोजन कब होने वाला है तो सात से लेकर दस जनवरी तक इसका आयोजन यहाँ पर किया जाएगा। अभी उन्होंने यहाँ पर सिर्फ ये डिक्लेरेशन किया है, आधिकारिक वेबसाइट के ऊपर जानकारी नहीं दी है, लेकिन ऐलान यहाँ पर कर दिया है कि बहुत जल्द ही यूपी सरकार पुलिस की ऑफिशियल वेबसाइट UP police dot government dot in पर सारी जानकारी उपलब्ध उपलब्ध करवा दी जाएगी। यूपी पुलिस और पीएससी में सिपाही के इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई थी, जिसकी भर्ती प्रक्रिया अभी चल रही थी। इसी वैकेंसी से CONSTABE के तेईस पाँच सौ बीस पद तथा पीएससी कांस्टेबल के लिए 18,000 पदों के लिए भी आवेदन मांगे गए थे। गौरतलब है कि कांस्टेबल के लिए री परीक्षा का आयोजन किया जा रहा है, जिसके लिए एडमिट कार्ड जारी कर दिए गए हैं। दरअसल पुलिस भर्ती परीक्षा की दूसरे शिफ्ट की परीक्षा के पेपर को सुबह की शिफ्ट में बांट दिया गया है। मतलब अब मुख्यमंत्री ने यहाँ पर ऐलान किया है कि आने वाले समय में यहाँ पर पिचानवे हज़ार बम्पर वैकेंसी निकलने वाली है। तो जब भी वैकेंसी अपडेट यहाँ पर आएगी हम आपको वीडियो बनाकर तुरंत अपडेट कर देंगे। तो आशा करते हैं वीडियो से संबंधित जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो आपको वैल्यूएबल लगे है तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, क्योंकि अगर आप एक सर्विसमैन हैं या फिर एक सर्विसमैन के डिपेंडेंट हैं तो आपको आपकी जो कैटेगरी से रिलेटेड पूरी जॉब वैकेंसीज अपडेट पूरे यूट्यूब पर कहीं पर नहीं मिलेगी। सिंगल चैनल है आपका, आप इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों अपने परिजनों के साथ इसे ज़रूर शेयर करें। फिर हाजिर होंगे आपके सामने लेटेस्ट वैकेंसीज अपडेट के साथ। तब तक के लिए स्टे अपडेटेड, गेट कनेक्टेड। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।